आज मैं आप सभी लोगों के लिए गरम मसाले की रेसिपी दिखाने जा रही हूँ, जिसे आप किसी भी सब्जियों में डालकर सब्जियों का टेस्ट बढ़ा सकते हैं। और ये मसाला मार्केट वाले मसाले से भी अच्छा रहता है। इसे बनाने के लिए मैंने ली है वज़न तल की कढ़ाई। कढ़ाई में डाली है जावित्री, दालचीनी, स्टार अनीज का फूल और जायफल। अब इसे हल्का सा roast करने के बाद इसमें डालूँगी लौंग, काली मिर्च, छोटी इलायची और बड़ी इलायची। अब बड़ी इलायची डालने के बाद मैं इसे इसी के साथ में roast करूँगी। फ्लेम को मैंने स्लो किया है और इस तरह से चलाते हुए मसालों को roast करूँगी। अब ये सभी मसाले roast हो गए हैं तो लास्ट में डाला है जीरा। जीरे को मैंने लास्ट में डाला है क्योंकि जीरे का कलर बहुत जल्दी चेंज होने लगता है। आप चाहें तो इसमें काला वाला जीरा भी डाल सकते हैं जो मसालों के साथ में आता है। तो स्लो फ्लेम पर इसी तरह से मसालों को चलाते हुए roast करूँगी। जीरा हमें कुछ कम लग रहा है तो थोड़ा सा जीरा मैं इसमें और डालूँगी। इसे कुछ देर के लिए इसी तरह से roast करूँगी। अब मसालों से अच्छी सी खुशबू आने लगी है और मसाले हल्के से क्रंची हो गए हैं। और अब आप देख सकते हैं कि मसालों का हल्का सा कलर भी चेंज हो गया है। तो अब मैं इसे निकाल लूँगी ठंडा होने के लिए। और उसी कढ़ाई में डाले हैं तेज़पत्ते। तेज़पत्ते को हमें स्लो फ्लेम पर ही roast करना है और इस तरह से थोड़ी थोड़ी देर पर पलटते हुए चलाना है ताकि ये हल्के से क्रंची हो जाएं और पीसने में आसानी रहे। इधर मसाले ठंडे हो रहे हैं और तेज़पत्ते को भी मैंने निकाल लिया है। अगर आप चाहें तो इस तरह के बड़े मसाले को इमाम दस्ते में भी कूट कर मिक्सी में पीस सकते हैं।
अब आप देख सकते हैं कि तेज पत्ते क्रंची हो गए हैं। तो सबसे पहले मैं इस जार में डालूँगी दालचीनी जैसे बड़े मसाले, जिन्हें मैंने अभी roast करके रखा है। और अब इसमें डालूँगी तेज़पत्ते। तेज़पत्ते को roast करके पीसने में आसानी रहती है, नहीं तो तेज़पत्ते मिक्सी जार में फिसलते ज़्यादा हैं और कटते नहीं हैं। अब इसी के ऊपर से डाले हैं कुछ खड़े मसाले और इसे पीस लिया है। मसाले roast करने के बाद आप मसालों को ठंडा हो जाने दें। उसके बाद में इसे मिक्सी जार में ग्राइंड करें ताकि आपकी मिक्सी ख़राब ना हो और बर्तन गर्म ना हो। अब उसी तरह से मैंने डाला है तेज़पत्ता और सभी roast किए हुए मसाले, इनको भी मिक्सी में ग्राइंड कर लूँगी। मिक्सी को हमें थोड़ा रुक रुक कर चलाते हुए इस मसाले को पीसना है। और अब ये मसाला पीसकर तैयार है तो मैंने इसे निकाल लिया है। आप देख सकते हैं कि मसाला अच्छी तरह से बारीक पिस गया है। अगर आपको लगे कि मसाला हल्का सा दरदरा है तो आप किसी भी छलनी में इसे छान लें। उसके बाद उसे छोटे वाले जार में इसे पीस लें, ये बारीक हो जाएगा। आप इस मसाले को किसी भी जार में स्टोर करके लगभग एक साल से भी ज़्यादा दिनों के लिए रख सकते हैं और आप इसे अपनी मनपसंद सब्जियों में डाल सकते हैं। तो आप सभी लोगों के लिए गरम मसाले की रेसिपी तैयार है। आप भी इसे एक बार इस तरह से बनाकर ज़रूर ट्राई करें। अगर आप सभी लोगों को मेरी ये रेसिपी पसंद आए तो लाइक करें, कमेंट करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल ना भूलें।